नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेटा आज की 1 अप्रैल 2022 देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो भी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। सबसे पहले हम जो बात करेंगे वो है Explained page, और Explained page पे तीन आर्टिकल्स हैं, जिसमें पहले में तो हम समझेंगे जीनोम एडिटिंग और जीएमओ दोनों में डिफरेंस क्या है, मतलब Genetically Modified Organism और दूसरी तरफ जीनोम एडिटिंग, दोनों में डिफरेंस क्या है उसको हम समझेंगे। दूसरा हम जानेंगे अफ्सपा एक्ट को अभी रिपील किया गया है नॉर्थ ईस्ट में कुछ एरियाज से, उसके बारे में। तीसरा हम जानेंगे कि श्रीलंका के साथ में इंडिया ने अभी रिसेंट जो Maritime Deal की है उसके क्या मायने हैं, क्या उसकी डिटेल्स हैं, जानते हैं। ये तीन आर्टिकल्स हैं Explained के। फिर बाद में बची हुई जो न्यूज़ है उस पर नज़र डालेंगे। तो चलते हैं स्टार्ट में, डिटेल में बात करते हैं। फर्स्ट आर्टिकल है साइंस से, इसमें ये बोला जा रहा है कि जीनोम एडिटिंग क्या होती है, कैसे ये जीएम टेक्नोलॉजी से डिफरेंट होती है। देखो अभी इंडिया ने क्या है, कुछ नॉर्म्स को इजी किया है जिसके बेसिस पे जीनोम एडिटिंग जो है वो अलाउ की जा रही है प्लांट्स की। अब इसमें क्या होगा कि प्लांट्स में जहाँ पर भी जीन में या डीएनए में कहीं कोई एरर है जिसकी वजह से प्लांट्स में प्रोडक्शन अच्छा नहीं आ पा रहा है, तो उसको करेक्ट करने के लिए ये जीनोम टेक्नोलॉजी या फिर जीनोम एडिटिंग है, इसको अलाउ किया जा रहा है। और कैटेगरी एस डी एन वन और एस डी एन टू, इन दो कैटेगरीज में ही जीनोम एडिटिंग को अलाउ किया जा रहा है। इस साथ में आ, आप इसको जीएम क्रॉप्स जो होती हैं, Genetically Modified क्रॉप्स, उनके साथ में कंफ्यूज ना करें। जीनोम एडिटिंग और Genetically Modified क्रॉप या Genetically Modified Organism, इन दोनों में बहुत डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि जीनोम एडिटिंग क्या होती है। देखो जीनोम एडिटिंग में क्या होता है कि इस टेक्निक में डीएनए का एक हिस्सा कट कर लिया जाता है, और कट कौन सा किया हिस्सा कौन सा किया जाता है, जो मान लो कि कहीं एरर है, कहीं पे कोई प्रॉब्लम है, जो कि डीएनए अगर वहाँ से रेप्लिकेट होगा, कॉपीज़ अगर उसकी बनेगी, तो फिर वो प्रॉब्लम जो है वो हर हर एक आ, सेल में कंटिन्यू होती चली जाएगी। ठीक है, डीएनए देखो जेनेटिकली अगर हम देखें तो डीएनए एक बेसिक यूनिट होती है किसी भी एनिमल या किसी भी ऑर्गेनिज्म की अगर हम बात करें। ठीक है, और बहुत सारे डीएनएस मिलकर डीएनएस मिलकर के फिर बाद में जीन बनाते हैं, और एक लंबी सीक्वेंस अगर डीएनएस की कर दें और फिर उसमें उसका जो सेकंड स्टेज जीन है उसकी एक लंबी सीक्वेंस या कॉम्बिनेशन हम क्रिएट करें, जिसको हम बोलेंगे complete set of genetic instruction, उसको बोल दिया जाता है जीनोम। ठीक है, एक एंटिटी या फिर एक ऑर्गेनिज्म जो कि एक बैक्टीरिया भी हो सकता है और एक ह्यूमन बीइंग भी हो सकता है या कोई प्लांट भी हो सकता है, तो उसकी जो बेसिक यूनिट जो होती है उसके फॉर्मेशन की, जो सबसे छोटी सेल है, सेल में भी बेसिक यूनिट जो होती है that is DNA. DNAs मिल करके डीएनए के ग्रुप को जीन बोल दिया जाता है, जो कि एक तरीके से बेसिक यूनिट ऑफ हेरिडिटी, मतलब माता पिता के लक्षण बच्चों तक ले जाने में जो हेल्प करता है उनको जीन बोलते हैं। फिर बहुत सारे जीन्स हैं, उनका एक कंप्लीट सेट अगर आप तैयार कर दो जिससे कि पूरी एक जेनेटिक इंस्ट्रक्शन की पूरी फाइल तैयार हो जाए एक तरीके से, ठीक है, उसको बोलते हैं जीनोम। तो होता क्या है कि एक टेक्नोलॉजी ऑलरेडी अवेलेबल है जिसका नाम है CRISPR Technology, जिसकी फुल फॉर्म है यहाँ पर आप देख सकते हो clustered regularly interspaced palindromic repeat. इसको CRISPR Gene Editing भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि इसके अभी तक तीन क्लासिफिकेशंस अभी तक पता हैं, एक दो एस डी एन वन, एक एस डी एन टू, एक एस डी एन थ्री। इसमें एस डी एन वन और एस डी एन टू वाला जो एडिटिंग है ना जीनोम में, इस एडिटिंग को तो अलाउ किया जा रहा है अभी इंडिया में, जिससे कि प्लांट्स की वैरायटी को एनहेंस किया जा सके, ठीक है। इसमें क्या होता है कि डीएनए में जो अवेलेबल कंटेंट होते हैं, जैसे आप देखते हो डीएनए में एडेनिन, थाइमिन, साइटोसिन, गुआनिन, ये इसके बेसिक एलिमेंट्स होते हैं जो कि फिर एक दूसरे से कनेक्ट होकर के अल्टीमेटली एक स्पाइरल शेप में स्ट्रक्चर बना लेते हैं, ठीक है, जिसको हम डीएनए बोलते हैं, राइट। अब उस डीएनए में कहीं पर मान लो कोई एरर है तो उस एरर वाले पोर्शन को हटाना या फिर मानो कि एक डीएनए को एनहेंस करना है तो कुछ नया एडिशन कर देना, इन दोनों कामों के लिए जो टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है क्रिस्पर की, उसको बोलते हैं एस डी एन वन। इसमें क्या हो गया कि आप होस्ट जीनोम के डीएनओ में, डीएनए में, जैसे मान लो ये होस्ट, ये एक डीएनए है, साथ में और भी बहुत सारी इसी तरीके की स्पाइरल्स में हमारी जेनेटिकल इन्फॉर्मेशन स्टोर्ड होती हैं, ठीक है, कोडिंग के फॉर्म में अवेलेबल होता है ये हमारी बॉडी सेल में भी, प्लांट्स की में, ऑर्गेनिज्म में, जिनकी भी हम बात कर रहे हैं, ऑर्गेनिज्म चाहे कोई भी हो, तो उनके जीनोम में जो डीएनए होता है उसमें या तो कोई छोटा सा एडिशन कर दिया जाता है या कोई डिलीशन कर दिया जाता है, जिससे कि कुछ करेक्शन किए जा सके जो कि टारगेट है हमारा। क्योंकि डीएनए में इनमें अगर थोड़ा बहुत भी एरर आ जाती है, ठीक है, कहीं पर मान लो मैचिंग प्रॉपर नहीं हो रही है, कुछ और वजह से अगर चेंजेस आ गए, तो फिर वो लॉन्ग टर्म के लिए उस पर्टिकुलर स्पीसी की जो भी ऑफ स्प्रिंग आएंगी, जो भी बाद में नए आ, कहते हैं ना कि बीज से फिर प्लांट बन के दोबारा से बीज बनेगा या एक ऑर्गेनिज्म से दूसरा ऑर्गेनिज्म बनेगा, तो वो एरर्स हैं वो कंटिन्यू होती चली जाएंगी। तो उन एरर्स को करेक्ट करने के लिए क्या जा, क्या किया जाता है कि डीएनए का एक पार्ट, ठीक है, जीनोम में जीन होते हैं, जीन में डीएनए होता है, उसका एक पार्ट जो है उसमें या तो कुछ एडिशन कर दिया जाता है जिससे कि वो एरर है वो करेक्ट आउट हो जाए, या फिर वो एरर वाला पार्ट है उसको हटा दिया जाता है। तो इस तरीके से क्या होता है कि इसमें एक फॉरेन जेनेटिक मटेरियल ऐड कर दिया जाता है। फॉरेन जेनेटिक का मतलब हो गया कि एक जीनोम का सीक्वेंस इधर है, दूसरे जीनोम का सीक्वेंस इधर है। तो इस केस में इधर अगर एरर है तो यहाँ से इस जीनोम में से उठा करके एक डीएनए का छोटा सा पार्ट और वो यहाँ पर ऐड कर दिया जाएगा। तो ये इसमें तो क्या हो गया कि आप करेक्शन का काम कर रहे हो। एस डी एन वन जो मेथड है इसमें करेक्शन है, जो एग्जिस्टिंग है उसी में थोड़ी सी ऊपर नीचे या तो कुछ इंसर्ट करोगे या डिलीट करोगे, करेक्शन कर दोगे। जबकि एस डी एन टू है उसमें क्या होता है कि स्मॉल डी एन ए टेम्पलेट्स लिए जाते हैं और उससे फिर बाद में एक जेनेटिक सीक्वेंस तैयार की जाती है। इसका मतलब क्या हो गया, ये एक तरीके की इंडक्टिव मेथड है कि भाई शुरुआत में छोटा सा एक सैंपल लिया और फिर उसी को फिर रेप्लिकेट किया, कॉपी की और तैयार कर दिया पूरा एक जेनोमिक सीक्वेंस। तो ये दोनों मेथड्स आप जो यूज़ कर रहे हो एस डी एन वन और एस डी एन टू, ये दोनों मेथड्स में किसी भी एलियन जेनेटिक मटेरियल को यूज़ नहीं किया जाएगा। इसका मतलब क्या हो गया कि मान लो अगर आप यूँ मान लो कि जैसे आप आलू की या फिर पोटैटो की या टोमेटो की कोई एक प्लांट को आप एनहेंस करना चाह रहे हो, ठीक है, उसमें कुछ एरर है, उसकी जीनोम सीक्वेंस में कहीं आपको एरर लगी या आपको लगता है कि जिसमें थोड़ा सा अगर चेंज कर दिया जाए तो ये अच्छी परफॉर्मेंस दे देगा, कम पानी में भी अच्छा उग जाएगा और जो पेस्टिस जो पेस्ट अटैक होता है उससे भी बच जाएगा। तो आप क्या करोगे, दूसरे आलू की जो ब्रीड है उससे आप जीनोम मतलब जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन है वो पिक करोगे और इस वाले फर्स्ट वाले में ऐड कर दोगे, ठीक है। तो इसमें दोनों की दोनों किसकी है, दोनों की दोनों पोटैटो की ही ब्रीड ली है। इसका मतलब एलियन जेनेटिक मटेरियल नहीं लिया है, ठीक है ना, अलग से आप कोई दूसरी वैरायटी या ब्रीड तैयार ब्रीड से उठा के नहीं लेके आ रहे हो, ठीक है। इसमें आप क्या करते हो कि अल्टीमेटली टारगेट आपका है कि जो नई ब्रीड बन के आए ना वो इस तरीके की हो कि जिससे कि आपकी जो टारगेट है वो करेक्ट हो सके। ये तो देखो जीनोम एडिटिंग हो गई, इसको हम एक बार देख सकते हैं डायग्रामेटिकली। और इसमें आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हो कि जिस तरीके से ये सेल है, सेल में ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में ये है क्रोमोसोम्स, और क्रोमोसोम्स में ही ये हमारी जो जेनेटिकल इन्फॉर्मेशन होती है वो स्टोर्ड होती है, ठीक है। तो यहाँ पर मान लो कि आपने एरर है वो डिटेक्ट की, जिसको ट्रांसफेक्टेड बोल देंगे हम, तो उस एरर को करेक्ट करने का तरीका क्या होगा, एक तो गाइड मॉलिक्यूल होगा और दूसरा होगा एक हम साथ, एक तो गाइड मॉलिक्यूल जाएगा और यूज़ किया जाएगा और दूसरा डीएनए कटिंग एंजाइम यूज़ किया जाएगा। गाइड मॉलिक्यूल तो क्या होगा कि वो ट्रेस करेगा कि कौन सा एरिया डीएनए का जो है वहाँ पर एरर है, उस एरर वाले को जैसे ही ट्रैक करेगा तो उसके बाद में ये जो डीएनए कटिंग एंजाइम है जो कि एक सीजर्स की तरह काम करेगा, वो इस पोर्शन को, ये जो हाईलाइट हो गया ना क्योंकि गाइड वाले ने इस चीज़ को ट्रेस कर लिया कि यहाँ पर प्रॉब्लम है, तो उसको वहाँ से कट कर दिया जाएगा इस डीएनए कटिंग एंजाइम का यूज़ करके। फिर उसके बाद में ये जो कट कट किया हुआ पोर्शन है इसकी जगह आप हेल्दी वाला पोर्शन ला करके और ऐड कर दोगे। तो ऐसे में क्या आपने क्या कर दिया कि डीएनए में जो एरर्स थी उनको आपने करेक्ट कर दिया, या फिर आप कह सकते हो कि जो जीनोम में एरर थी उस जीनोम में एरर को या फिर एनहेंसमेंट आप जो करना चाह रहे थे वो कर लिया। अब क्या होगा कि इसकी कॉपीज़ बनती चली जाएंगी और ये जो चीज़ है जो आपने हेल्दी वाली ऐड की है ये ही फिर बाद में कॉपी में भी रिपीट होगी, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हो गया कि जो कमियां थीं उनको आपने करेक्ट आउट कर दिया, और जब जेनेटिकली करेक्शन कर दिया गया है तो आने वाली जो भी ऑफ स्प्रिंग होगी, चाहे प्लांट्स में सीड्स प्रोड्यूस हों या फिर एक एनिमल की ऑफ स्प्रिंग जो उनके बच्चे होते हैं वो, तो उनमें वो फिर एरर जो यहाँ पर थी वो आपने करेक्ट कर दी तो प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसमें तो क्या कर दिया आपने, एडिटिंग कर दी, और उस एडिटिंग के के लिए करेक्शन के लिए भी आपने जो सेम जीनोमिक सीक्वेंस का जो कंटेंट है उसी में से आपने मटेरियल उठाया और ऐड कर दिया, ठीक है। जबकि दूसरी तरफ हम Genetically Modified Organism की बात करें, जीएमओज की, उनमें अगर देखें तो जीएमओ में क्या होता है कि आप जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को ही चेंज करते हो, ठीक है, एक तरीके से, पर उसमें पॉइंट क्या है कि फॉरेन जेनेटिक मटेरियल यूज़ किया जाता है। उसमें क्या था, एलियन जेनेटिक मटेरियल यूज़ नहीं किया जाएगा, इसमें फॉरेन जेनेटिकल मटेरियल यूज़ किया जाता है। जैसे कि कॉटन जो है उसमें एक प्रॉब्लम आती है पिंक बॉल वॉर्म की, एक तरीके का कीड़ा है ये जो कि कॉटन को बिल्कुल ख़राब कर देता है। तो इस पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए या इस पेस्ट का इफेक्ट ना हो कॉटन के प्रोडक्शन पे, इसके लिए क्या किया गया कि सॉइल में मिलने वाला एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है, यहाँ पर आप देख सकते हो, बेसिलस थोरिन थोरिनजेनेसिस, जिसको शॉर्ट में हम बोलेंगे बीटी। इसके इस पर्टिकुलर बैक्टीरिया से एक पर्टिकुलर आप कह सकते हो जीन का जीन का मटेरियल है वो एक्सट्रैक्ट किया गया, जिसको बोला गया cry one A C and cry two A B. इन दोनों जीन्स को जब इस बैक्टीरिया से इस बैक्टीरिया से अलग किया गया ना, और फिर बाद में कॉटन का जो प्लांट है, ठीक है, उस कॉटन के प्लांट में इस तरीके की इन दोनों जीन्स का यूज़ करके एडिटिंग कर दी। तो मतलब यहाँ पर एक तरफ तो बैक्टीरिया का आपने जीन जेनेटिकल सीक्वेंस यूज़ कर लिया और दूसरी तरफ आप जो है कॉटन का जो सीड है या कॉटन का प्लांट है उसमें चेंजेस कर दिए। तो इन दोनों के मिक्स की वजह से अब जो कॉटन बन गया उसको हमने शॉर्ट में क्या बोल दिया कि बेसिलस थुरिनजेनेसिस है, इसके नाम पर तो बीटी लगा दिया और कॉटन कॉटन है ही, तो बीटी कॉटन इस तरीके से Genetically Modified Organism तैयार कर दिया। मतलब कोई एलियन मटेरियल का जेनेटिक इंफॉर्मेशन ली और उसका यूज़ किया गया एक तरीके से प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए। तो इसको क्या बोल देंगे हम, एक तरीके G M O, Genetically Modified Organism, ठीक है, कि आपने एलियन कंटेंट का यूज़ किया, जबकि यहाँ पर जीनोम एडिटिंग में एलियन कंटेंट यूज़ नहीं हुआ था, ना तो एस डी एन वन में ना ही एस डी एन टू में, ठीक है। अब देखो एग्रीकल्चर में जीनोम एडिटिंग है वो और जेनेटिक इंजीनियरिंग है, दोनों का मेन एक काम होता है कि अच्छी प्रोडक्शन आ जाए और बायोटिक और एबायोटिक स्ट्रेस अगर आए तो उनको झेल सके। बायोटिक का मतलब मान लो कोई पेस्ट का अटैक हो गया, कोई इंसेक्ट का अटैक हो गया, तो उससे भी वो ख़त्म ना हो फसल, और एबायोटिक जैसे अगर टेम्परेचर राइज हो गया, फ्लड्स आ गई, ड्रॉट्स पड़ गए, तो उनमें भी कहीं ना कहीं फ्लड्स हो गया, ड्रॉट्स पड़ गए, पानी की कमी आ गई, तो उसमें भी सर्वाइव कर सके प्लांट्स। तो ऐसे में प्लांट की वैरायटी को इम्प्रूव करने के लिए एग्रीकल्चर में ये यूज़ किया जाता है। ठीक है, जेनेटिक इंजीनियरिंग जो है वो देखो बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ काम करने के हिसाब से काम में आती है, और साइंटिस्ट को जो है ना ज़्यादा कंट्रोल मिल रहा है कि कैसे प्लांट्स के ट्रेट को हम करेक्ट करें कि आज जो क्लाइमेट चेंज एक रियलिटी है उसकी परिस्थिति में, या एडवर्स सिचुएशन जहाँ पर पानी की कम अवेलेबिलिटी है या न्यूट्रिएंट भी अगर कम क्वांटिटी में अवेलेबल हो तो उस केस में भी प्लांट अच्छा प्रोडक्शन दे सके। पहले तो क्या होता था कि क्रॉस प्लांटिंग करा दी जाती थी, क्रॉस ब्रीडिंग करा दी जाती थी कि हाँ जी एक प्लांट ये रहा, एक प्लांट ये रहा, दोनों के फीचर्स देखे, ये भी मटर का ही है, ये भी मटर का ही है, जैसे आपने मेंडल का पढ़ा होगा नाइन्थ क्लास में, नाइन्थ या टेंथ में, तो दोनों की क्रॉस ब्रीडिंग कराई तो उस केस में क्या होता था कि ज़्यादा चीज़ें कंट्रोल में नहीं हुआ करती थी। ठीक है कि हाँ हाइट भी कम चाहिए, प्रोडक्शन भी ज़्यादा चाहिए, तो मिक्स कर दिया, हो गया। पर रिजल्ट क्या, हाइब्रिड आपने जो बनाया था वो। पर यहाँ पर क्या है कि और भी ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ में आप सीधा जो मेन मटेरियल है उसको हिट करते हो, उसको करेक्ट कर देते हो, तो एक्यूरेसी और ज़्यादा आती है अगर हम Genetically Modified या जेनेटिकली इंजीनियर्ड जो क्रॉप्स की हम बात करें उनमें। तो ये चीज़ है कि गवर्नमेंट ने जो है वो जीनोम एडिटिंग को अलाउ किया है। ठीक है, जीएमओ में तो अभी भी देखो डाउट है क्योंकि बीटी कॉटन तो फिर भी यूज़ हो रहा है, बट जैसे बीटी ब्रिंजल यूज़ करने की बात की आई, की गई थी कि भाई Genetically Modified Organisms में हमने बैंगन का भी एक वैरायटी तैयार की है, वो भी यूज़ कर ली जाए, पर उसको देखो एक बार तो बात हो चुकी थी पर अभी कैंसिल कर दिया है। पर जीनोम एडिटिंग जो है इसमें एलियन कंटेंट का कोई यूज़ नहीं है, इसमें सेम ही स्पीसी के दो, मतलब सेम ही स्पीसी के जीनोम्स को यूज़ किया जाएगा, बस ये थोड़ा सा डिफरेंस है। तो जीनोम एडिटिंग के लिए यहाँ पर नॉर्म्स को थोड़ा फ्री किया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल है अफ्सपा से related, that means arm force special protection act A F S P A। ये देखो अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया है कि देखो असम में 23 डिस्ट्रिक्ट में से अब 23 डिस्ट्रिक्ट में आप कह सकते हो कि अफ्सपा को है वो रिपील कर लिया गया है। ठीक है, तो आप देख सकते हो कि असम का बहुत बड़ा एरिया जहाँ से अब रिपील हो चुका है। ठीक है, दूसरा ये फुली लिफ्टेड है। अफ्सपा फोर्सेस अभी भी असम के कुछ ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पर ऑपरेट कर रहा है। ठीक है, ये भी बताया जा रहा है। और कुछ ऐसे एरियाज हैं कि असम, मणिपुर, नागालैंड इनके जहाँ पर पार्शियली ऑपरेट कर रहा है। ये असम वाला तो रीजन ये रह गया, इधर वाला पूरा, ठीक है, और बाकी ये मणिपुर वाला एरिया आ गया, नागालैंड का एरिया आ गया, ये मणिपुर का एरिया आ गया, थोड़ा सा ये त्रिपुरा वाला एरिया आ गया। यहाँ वाले रीजन में अभी भी पार्शियली लिफ्ट हुआ है, मतलब अभी भी यहाँ पर चल रहा है। तो वो पॉइंट क्या है कि अफ्सपा है क्या, कहाँ कहाँ पर ऑपरेट कर रहा है, थोड़ा वो जाने। AFSPA arm forces Special Power Act, ठीक है, मैंने प्रोटेक्शन बोल दिया था, पावर एक्ट 1958। अभी गवर्नमेंट ने लगभग 23 डिस्ट्रिक्ट्स में, जिसमें असम में से तो 23 डिस्ट्रिक्ट हैं, नागालैंड के 7, मणिपुर के 6, इनमें से अफ्सपा को और एक असम का एक और डिस्ट्रिक्ट है, तो इस तरीके से इनमें से विड्रॉ किया है इसको, अफ्सपा एक्ट को। तो बात ऐसी है कि इस डिसीजन की क्या इंपॉर्टेंस है। देखो मेन पॉइंट क्या है कि अफ्सपा जब लाया गया था तो उस टाइम पर सेपरेटिस्ट मूवमेंट बहुत चलते थे नॉर्थ ईस्ट में कि कैसे भी करके इंडिया से हमें अलग होकर के अलग से कंट्री बनाना है। तो उस सेपरेटिज्म वाला जो आइडिया था या फिर जो इंसर्जेंसी हुआ करती थी उसको कंट्रोल करने के लिए Armed Forces Special Power Act है वो इंट्रोड्यूस हुआ था 1958 में। इसको अभी के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा ड्रैकोनियन बोला गया कि इसमें आर्म फोर्सेस जो है वो यूनिलेटरली एक्शन लेती हैं, जिसकी वजह से लोकल्स को बहुत परेशानी होती है। इसमें ओपन फायर भी अलाउड है, चाहे उसकी वजह से डेथ ही क्यों ना हो जाए सिविलियंस की। जो मिलिट्री होती है या फिर जो पैरामिलिट्री पर्सनल्स हैं वो सीधा केवल डाउट के बेसिस पे भी सीधा फायर कर सकते हैं, तो उसमें अगर डेथ भी हो जाए तो इनोसेंट लोगों की डेथ हो जाती है, इसीलिए तो बोला ना ड्रैकोनियन। इसके अलावा कोई भी पर्सन या किसी भी पर्सन के अगेंस्ट में कोई ऐसा आइडिया लग गया कि भाई उसके पास में हथियार हैं जो कि कानून के ख़िलाफ़ है, तो उसके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई बिना सोचे समझे की जा सकती है, मतलब डाउट के बेसिस पे ही एक्शन ले लिया जाएगा। इंडिविजुअल्स को अरेस्ट किया जा सकता है बिना किसी वारंट के, बिना नोटिस किए सीधा उठाया और फिर बाद में इन्वेस्टिगेशन करनी शुरू कर दी। तो और केवल रीज़न क्या होगा, केवल रीजनेबल सस्पिशन, that means अगर थोड़ा बहुत भी डाउट हुआ और कहीं से इंटेलिजेंस मिल गई, वो गलत भी हो सकती है, पर उसकी वजह से सिविलियंस को बहुत ज़्यादा ह्यूमिलिएशन का सामना करना पड़ता था। अब देखो ये जो अफ्सपा एक्ट है इसके बेसिस पे आर्म फोर्सेस को स्पेशल पावर जो दी जाती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट में जो गवर्नर है उनके द्वारा ये पावर एक्सरसाइज की जाती है। और इसके बेस इसमें ज़्यादातर यूज़ कहाँ पे किया जाता है, जिस एरिया को डिस्टर्ब्ड एरिया डिक्लेयर कर दिया जाए अफ्सपा के ही सेक्शन 3 के तहत, और उन्हीं एरियाज़ में अफ्सपा अप्लाई हो जाता है। तो लगभग 60 साल का ये टाइम हो चुका है अभी तक। तो 60 साल के टाइम में जो एलिनेशन का जो माहौल था किसमें, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, वो अब कहीं हद तक कम होता हुआ दिख रहा है। और साथ में गवर्नमेंट के साथ में डिफरेंट जो अलग-अलग सेपरेटिस्ट ग्रुप्स हैं वो एंगेज भी कर रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ में। तो इस केस में अभी अफ्सपा का एप्लीकेशन जो है वो रिड्यूस भी किया जा रहा है। बात ऐसी है कि जैसे ही अफ्सपा फोर्स में आया था तो अब विड्रॉ करने की ज़रूरत क्या है, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया। जैसे नागालैंड का एक सेपरेटिस्ट ग्रुप है N S C N I M, Naga, या एक ग्रुप और है नागा नेशनल पॉलिटिकल ग्रुप्स, ये गवर्नमेंट के साथ बातचीत कर रहे हैं। इसी तरीके से अगर हम मणिपुर की बात करें तो मणिपुर में भी इंसर्जेंसीज अभी कुछ सालों में कम हुई है, और ज़्यादा डिमांड तो इसलिए होने लग गई है कि कई बार क्या होता है कि शक के दायरे पे जब गोली चला दी जाती है ना आर्म फोर्सेस के द्वारा, तो उसके चलते कई इनोसेंट लोगों की डेथ हो जाती है। जैसे अभी रिसेंटली हमने डिस्कशन हमारा था उसमें बताया था कि नागालैंड के मोन डिस्ट्रिक्ट में एक ओटिंग गांव है, वहाँ पर चौदह विलेजर्स एक साथ कहीं जा रहे थे और उतने में वहाँ पर अटैक कर दिया गया उन पे कि भाई ये कहीं ना कहीं कोई इंसर्जेंसी की एक्टिविटी कंडक्ट करेंगे। और जब पता पड़ा तो सिर्फ वो चौदह जने सिविलियंस थे और वो अपने काम से कहीं जा रहे थे या आ रहे थे, समथिंग कुछ ऐसा था। तो ऐसे में इनोसेंट लोगों की डेथ हो गई, तो और ज़्यादा इस मोमेंट को हवा मिल गई कि अब तो इसको विड्रॉ करवा लेना चाहिए। अफ्सपा इम्पोज क्यों हुआ था? देखो नाइनटीन फिफ्टीज़ के टाइम पे जब हम इंडिपेंडेंट होकर के नई कंट्री बने ही थे तो उस टाइम पर बहुत ज़्यादा एक कहते हैं ना कि एक शुरुआत हो चुकी थी, उधर ट्रिगर लग गया था कि कैसे भी करके नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के लोग अपने आप को सेपरेट करा करके और या तो अलग से स्टेट की डिमांड कर लें या अलग से कोई कंट्री ही बना लें, ठीक है। तो ऐसे में नागा नेशनल काउंसिल जो कि N S C N I M, ठीक है, नागा नेशनल काउंसिल जो प्रेडिसेसर है किसका, N S C N I M का, तो उसने ये डिमांड करनी शुरू कर दी थी कि भाई हमें तो कैसे भी करके सेपरेट होना है, ठीक है। तो असम पुलिस का ये था कि कैसे भी करके इसको कंट्रोल किया जाए। तब जा कर के फिर अफ्सपा एक्ट आया था कि जी अगर इंटरनल सिक्योरिटी को कहीं पर भी प्रॉब्लम आएगी जिसमें सेपरेटिस्ट ग्रुप्स अपने आप को हाईलाइट करते हुए उस एरिया को इंडिया से बाहर निकाल लेंगे तो ये तो इंडिया की इंटीग्रिटी के खिलाफ चला जाएगा, इसलिए 1958 में ये एक्ट लाया गया, ठीक है। और ये कोई नागालैंड में नहीं, बाकी और स्टेट्स में भी, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो कि मणिपुर वाले एरिया में भी इसी तरीके की इंसर्जेंसीज हुई। जैसे आप देख सकते हो नागा डोमिनेटेड डिस्ट्रिक्ट जहाँ पर नागा ट्राइब्स रहती हैं मणिपुर में, वो हैं सेनापति, तामेंगलोंग और उखरुल। ये ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर एनएनसी बहुत ही ज़्यादा एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रही थी कि कैसे भी करके हमें सेपरेट होना है, ग्रेटर नागालिम बनानी है। इसके अलावा कुकी जोमी, ये एक और एथनिक ग्रुप है, वो मणिपुर के डिस्ट्रिक्ट चूड़ाचंद्रपुर में बहुत ज़्यादा डोमिनेट करती है, वो भी कहीं ना कहीं इंसर्जेंसी की एक्टिविटीज़ को प्रमोट कर रही थी। मेइती, ये भी मणिपुर में रहने वाले एक एथनिक ग्रुप हैं, वो लगातार इंसर्जेंसी कर रहे थे। तो ऐसे में क्या है कि जो सेसेशनिस्ट टेंडेंसीज थी ना कि इंडिया से अलग होना है, उनको रोकने के लिए ये एक्ट जो है वो लाया गया था। फिर सवाल ये है कि भाई अनपॉपुलर क्यों था? भाई सीधी सी बात है कि वहाँ पर ये सेपरेटिस्ट जो आइडिया था उसको ख़त्म करने के लिए ही गवर्नमेंट ने अफ्सपा को इम्प्लीमेंट किया। पर आज जिस तरीके से परिस्थितियाँ निकल के आ रही है वो कुछ ऐसी कि सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल हुई थी 2012 में, जिसमें ये था कि एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग हुई है लगभग 1228 फेक एनकाउंटर्स में, 1528। अब आप देख लो सवा पंद्रह सौ लोगों की डेथ तो इस वजह से हो गई केवल शक के घेरे पे आकर। कब से? 1979 से लेकर के 2012 के बीच में। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि इस केस को स्क्रूटनाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और कैसे भी करके फेक एनकाउंटर्स को रोकने के लिए हमें इस एक्ट को स्क्रैप करने के बारे में सोचना है तो सोचा जाए।
फिर देखो इसके अलावा कोई चेक्स एंड बैलेंसेज हैं, भाई सीधी सी बात है, इसमें क्या होता है कि इस एक्ट में ओपन फायर का अलाउ किया हुआ है, ठीक है, इवन किसी को प्रायर वार्निंग देने की भी ज़रूरत नहीं है, सीधा अटैक किया जा सकता है जो आर्म फोर्सेज हैं। तो इसकी वजह से कई ऐसे एलिगेशंस भी आते हैं कि इस एक्ट का या इस एक्ट के तहत जो स्पेशल पावर आर्म फोर्सेस को मिलती है उसका बहुत ही ज़्यादा मिसयूज़ भी किया जाता है। और लोकल पुलिस स्टेशन की अगर बात करें तो उनको भी कॉन्फिडेंस में लेना होता है। जैसे मान लो कि असम राइफल्स अगर कोई एक्टिविटीज़ करना चाह रही है, उनको आइडिया लग गया कि कहीं पे कुछ गड़बड़ होने वाली है, तो 24 घंटे के अंदर अंदर वहाँ पर जो लोकल पुलिस स्टेशन होगा उस स्टेशन को भी कॉन्फिडेंस में लेना होगा। अब पुलिस स्टेशन को जस्ट इन्फॉर्म करना और अपने काम पे लग जाना है। तो इस केस में क्या हो गया कि कहने को ये भी कहा जाता है स्टेट्स जो हैं वो कहीं आ, मतलब कई बार क्या होता है स्टेट की ऑटोनॉमी पे भी इसका ये क्वेश्चन आ जाता है कि स्टेट्स की ऑटोनॉमी होनी चाहिए लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, वो सारी चीज़ें, ठीक है। फिर सवाल ये है कि अभी इन्वेस्टिगेशन के बेसिस पे क्या आउटकम निकला है, तो judicial killing, extra judicial killing, that means कि कोर्ट ने तो बोला नहीं पर उसके बावजूद भी एनकाउंटर कर दिया, ये दिखा दिया कि भाग रहे हैं, भागते हुए को मार दिया। तो इस तरीके से क्या होता है कि इस लॉ को ड्रैकोनियन माना गया और कैसे भी करके इस लॉ को रिपील करने के लिए बहुत एफर्ट्स हुए, जिनमें एक एफर्ट तो था इरोम शर्मिला चानू, जिन्होंने 2000 से लेकर अब 16 साल तक, लगभग 2016 तक उन्होंने लगातार हंगर स्ट्राइक की थी, ठीक ठीक है, आमरण अनशन किया था कि भाई अफ्सपा को मणिपुर से रिपील किया जाए। वो बात अलग है कि फिर इरोम शर्मिला चानू चानू ने अपना आमरण अनशन छोड़ कर के और फिर बाद में अपनी पॉलिटिकल पार्टी लॉन्च की, पर वो पॉलिटिकल पार्टी सक्सेसफुली काम नहीं कर पाई थी, ठीक है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट, सेंट्रल गवर्नमेंट ने पाँच मेंबर्स की एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की और कमेटी के चेयर कौन थे? सुप्रीम कोर्ट के जज, ठीक है, रिटायर्ड जज जीवन रेड्डी। और 2005 में जब ये कॉन्स्टिट्यूट की गई और इनकी रिकमेंडेशन देखी गई तो उन्होंने ये कहा कि ये लॉ है जो हाईली अनडिज़ायरेबल है, इसको ख़त्म कर देना चाहिए, ये हमारे यहाँ पर अत्याचार का एक सिंबल है, इसको ख़त्म करो। तो जस्टिस जीवन रेड्डी कमेटी, ये आप ध्यान रखोगे, अफ्सपा को रिपील करने के लिए बोला। उसके बाद में सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन, जिसको चेयर किया गया था वीरप्पा मोइली जी, कांग्रेस के जो लीडर हैं उनके द्वारा, उन्होंने भी यही कहा कि वाकई में जो जीवन रेड्डी कमेटी ने बात कही वो एकदम सही है, हमें इसको रिपील कर देना चाहिए। इसके अलावा जो फॉर्मर होम मिनिस्टर, जो कि आप हम जिनके आर्टिकल्स भी डिस्कस करते रहते हैं, ठीक है, पी चिदम्बरम जी, उनका भी यही कहना है कि अगर हम इस लॉ को रिपील नहीं कर रहे हैं तो कम से कम एटलीस्ट इसमें अमेंडमेंट तो ला सकते हैं। इस तरीके की बातें हो रही है। अब बात ऐसी है कि गवर्नमेंट ने डिसाइड कर लिया है कि हम और ज़्यादा किसी भी तरीके से जो अफस्पा की इम्पोजिशन है उसको हम रिड्यूस करेंगे, जिससे कि लोगों को फ्रीडम फील हो। इसके पीछे कारण क्या है? एक तो क्या है कि नॉर्थ ईस्ट में अभी एंगेजमेंट्स अच्छी खासी हो रही है, सेपरेटिस्ट ग्रुप हैं, उन्होंने हथियार डालने की बात कर दी है। और दूसरी चीज़ क्या है कि वहाँ पर अभी डिमांड पॉलिटिकली भी होने लग गई है। जैसे कि नागालैंड की असेंबली ने ये एक रेजोल्यूशन पारित कर दिया कि भाई अफस्पा को आप रिपील करो, और साथ में तीन चीफ मिनिस्टर, एक तो नेफ्यू रियो नागालैंड के, एक एन बीरेन मणिपुर के, एक कोनार्ड संगमा मेघालय के, तीनों ने डिमांड किया कि भाई अफस्पा को रिपील करो। तो ये अफस्पा के बारे में पूरी डिटेल हमने डिस्कस की, पहले भी एक आर्टिकल डिस्कस किया था, कोशिश करूंगा उसका लिंक ढूंढ करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा, तो आप देख लेना। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है इंडिया श्रीलंका Maritime Deal. तो देखो अभी हमारी तरफ से एक सिस्टम तैयार किया जा रहा है श्रीलंका में, जिसको बोला जा रहा है मैरीटाइम रेस्क्यू कोऑर्डिनेशन सेंटर। कहाँ पे? श्रीलंका की कैपिटल कोलंबो में। तो इसके लिए देखो 28 मार्च को एक एमओयू साइन हुआ। हमारी तरफ से external affair minister S Jaishankar ji गए हुए थे कोलंबो, और ये जो मैरीटाइम रेस्क्यू कोऑर्डिनेशन सेंटर जो बनाया जाएगा कोलंबो में, ये देखो हमारी तरफ से पार्टिसिपेट करेगी बेंगलुरु बेस्ड भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। ठीक है, तो ये अपने आप में पब्लिक सेक्टर की तरफ से, मतलब गवर्नमेंट की कंपनी की तरफ से ये एक शुरुआत है कि भाई हम जो मैरीटाइम सिक्योरिटी है उसमें हमारा पार्टिसिपेशन अब श्रीलंका में भी होने वाला है। अब देखो पिछले कुछ सालों की अगर बात करें तो इंडो इंडियन ओशियन की बात करें तो वहाँ पर चाइना जिस तरीके से अपनी पकड़ बना रहा है, तो इंडिया चाइना राइवलरी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। और इसका रिजल्ट ये रहा कि पिछले लगभग 10 सालों की अगर बात करें तो उन 10 सालों में चाइना ने अपनी पकड़ बहुत बनाई। जैसे श्रीलंका की बात कर लो, पाकिस्तान की बात कर लो, म्यांमार, बांग्लादेश, हर जगह पे एग्रेसिवली इन्वेस्ट किया है। और उस प्रोजेक्ट का नाम है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, उसी के पार्ट के नाम पे। ठीक है, अब क्या है कि वहाँ पर कुछ ऐसे सिक्योरिटी कंसर्न्स आ रहे हैं श्रीलंकन स्टैब्लिशमेंट को कि अगर हमने चाइना को टाइम पे कुछ रीपे नहीं किया और चाइना ने अगर यूनिलेटरली कोई एक्शन ले लिया तो हम कैसे हैंडल करेंगे, वो समझते अच्छे से। तो अब क्या है, इंडिया को भी अब वहाँ पर एंगेज करना चाह रहे हैं। ठीक है, तो ऐसे में आप देख लो कि हमारी तरफ से श्रीलंकन नेवी के साथ में एंगेजमेंट लगातार है। अभी रिसेंटली कोलंबो श्रीलंका की कैपिटल है, उसके पास में इंडियन ओशन में श्रीलंकन नेवी, मालदीव्स की नेवी और इंडियन नेवी तीनों ने एक्सरसाइज भी कंडक्ट की है। दूसरा, हमारी नेवी जो है वो वीक लॉन्ग ट्रेनिंग भी दे करके आई है अभी श्रीलंकन एयरफोर्स के इंडिविजुअल्स को और नेवी के हेलीकॉप्टर ऑपरेशन को कंडक्ट करने वाले जो इंडिविजुअल्स हों। कहने का मतलब मैरीटाइम सिक्योरिटी की बात हो गई।
इसके अलावा एंगेजमेंट्स हैं, इसमें ये देखा जा रहा है कि दोनों कंट्रीज़ के बीच में नेवल पॉइंट ऑफ व्यू से और इसके अलावा लॉन्ग टर्म में एंटी स्मगलिंग और एंटी टेररिज्म ऑपरेशन भी कंडक्ट किए जा सके अगर हमारे सामने कोई ऐसी परिस्थिति आती है कि कहीं पर कोई स्मगलिंग का काम हो रहा है, दो नंबर में कोई लेन देन किया जा रहा है, या टेररिस्ट एक्टिविटी जो कि आजकल वाटर्स के थ्रू भी होती है। जैसे हमारे मुंबई में अटैक हुआ 2008 में, तो वो जो टेररिस्ट थे वो आए किधर से थे? वाटरवेज के थ्रू, राइट। तो ऐसे में एमआरसीसी है, ये एक कंट्रोल सेंटर के तौर पे होगा जो कि इंडियन ओशियन में श्रीलंकन टेरिटरी के आसपास में अगर कोई भी यूँ मानो कि up ups ups and downs कुछ हो रहे हैं, कुछ एबनॉर्मेलिटी देखने को मिल रही है, कहीं पर कोई शिप जा रहा है उसको अगर कोई परेशानी हो तो उस परेशानी से बचाने के लिए यहाँ पर ये सारे ये इंडियन नेवी या इंडिया की तरफ से कोस्टल गार्ड होगा और श्रीलंका की तरफ से नेवी होगी, वो मिल करके फिर बाद में उसको रेस्क्यू कर लाएंगे अगर वो कोई भी देश का शिप हो। तो ऐसे में यूनाइटेड नेशन के अंडर में इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन है, उसी के अंडर में ये एक इंटरनेशनल उसी के अंडर में ये जो सिस्टम है एमआरसीसी का ये काम करेगा, जिसका काम क्या है, ये जो यूएन का इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन है ना आईएमओ, इसका काम क्या है कि जो भी सी लेन्स है, इंटरनेशनल सी लेन कम्युनिकेशन लेन्स है जिसके थ्रू ट्रांसपोर्टेशन होता है, शिप्स निकलते हैं, ठीक है, तो उन शिप्स का आने जाने में अगर कहीं पे कोई इमरजेंसी आ गई, मान लो कोई वेसल डिस्ट्रेस में है, लोगों को रेस्क्यू करना है, या फिर कोई डिजास्टर आ गई जैसे कि ऑयल स्पिल, जैसे कि कोई शिप एक्सीडेंट की वजह से जो टैंकर लेके जाते हैं बहुत तेल का, वो फूट गए और उनमें से तेल रिस रहा है, जिसकी वजह से ओशन सिस्टम पूरा डिस्टर्ब हो जाता है। तो उन चीज़ों से प्रोटेक्ट करने के लिए, स्विफ्ट रिस्पॉन्स देने के लिए, क्विक रिस्पॉन्स देने के लिए ये एमआरसीसी जो है वो यूनाइटेड नेशन के इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के अंडर में जो नेटवर्क काम करता है, जो कि काम क्या है कि यहाँ पर ओशियन में जो भी इंटरनेशनल लेन ऑफ कम्युनिकेशन है जहाँ से शिप्स आते जाते हैं, वहाँ पर अगर कोई भी प्रॉब्लम आए तो उस प्रॉब्लम से उन शिप्स को निकाल सके। ठीक है, हर कंट्री रिस्पॉन्सिबल है इसमें कि वो S S S R R that means अपने अपने लेवल पे search and rescue region decide करे। इसका मतलब क्या होता है, देखो कि जैसे इंडिया की कोस्ट लाइन है, ठीक है, इसी तरीके से श्रीलंका की भी कोस्टल लाइन है, तो ऐसे में यहाँ पर कोस्टल लाइन के आसपास में हर एक कंट्री का अपना अपना एस आर आर होता है कि कितने एरिया तक किस कंट्री की जिम्मेदारी है अगर कोई भी क्राइसिस में आ जाता है कोई भी शिप तो। इसी तरीके इसी तरीके से जो श्रीलंका का भी एक पर्टिकुलर एरिया है जो S S R S R R के तौर पे कंसिडर किया जाएगा। तो यहाँ पर इंडिया की तरफ से तो इंडियन कोस्ट गार्ड और श्रीलंका की तरफ से श्रीलंकन नेवी, ये दोनों पार्टिसिपेट करेंगी एमआरसीसी में। और एमआरसीसी का काम क्या होगा कि श्रीलंकन सर्च एंड रेस्क्यू रीजन में अगर कोई क्राइसिस आता है किसी भी शिप के साथ में तो उसको वहाँ पर सहायता पहुँचाने का काम, ठीक है। अब ये देखो सहायता भी पहुंचाई जाएगी और टेररिज्म को भी रोकने का काम होगा, सिक्योरिटी को भी इंश्योर करना होगा, वो सारी चीज़ें। और एमआरसीसी को स्टैब्लिश करने में BEL that means Bharat electronics limited का कंट्रीब्यूशन है, जो कि एक पब्लिक एंटिटी है। एमआरसीसी को स्टैब्लिश करने में गवर्नमेंट की हमारी तरफ से लगभग छः मिलियन डॉलर का जो है असिस्टेंस दी जा रही है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? कोलंबो में। और इसके अलावा हम्बनतोता में भी एमआरसीसी का एक सब सेंटर खोला जाएगा। अगर आप श्रीलंका का मैप देखो तो कुछ इस तरीके से हम देखते हैं, ठीक है। एक सेकेंड, ये थोड़ा ठीक नहीं बना, ठीक है, इस तरीके से है ये श्रीलंका का मैप। तो कोलंबो तो देखो इस तरफ रह जाता है और हम्बनतोता है इस तरफ। तो कोलंबो में तो एमआरसीसी का हेडक्वार्टर है, ठीक है, और हम्बनतोता में यहाँ पर इसका सब सेंटर खोला जाएगा। अब आप देखो हम्बनतोता वो पोर्ट है जहाँ पर चाइना की कंपनी ऑपरेट कर रही है। शुरुआत में हम्बनतोता की जो डील हुई थी ना बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत, उसमें चाइना ने इन्वेस्ट कर दिया बहुत पैसा, और फिर उसके बाद में श्रीलंका पर जब वो कर्जा हो गया और पैसा जब रिटर्न मांगा तो श्रीलंका के पास पैसे नहीं थे। तो अब वो हम्बनतोता पोर्ट है वो लगभग निन्यानवे साल की लीज पर चाइना के पास में है। तो आप देख सकते हो कि चाइना अब वहाँ पर ऑपरेट कर रहा है और वहीं पर इंडिया एमआरसीसी के सब सेंटर में श्रीलंकन नेवी के साथ में काम करेगा। तो ऐसे में कि कहीं पर अगर चाइना कोई अग्रेशन भी दिखाए तो उसको काउंटर करने के लिए श्रीलंका ने व्यवस्था कर ली। दूसरा, इसके अलावा देखें तो श्रीलंकन वाटर्स में आप देख सकते हो कि रिसेंटली दो जहाज़ों में आग लगी थी। तो उस उन उन इस तरीके की क्राइसिस को रोकने के लिए ही तो ये है ना काम। इसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक प्रोग्राम चलाया जा रहा है, that is सागर, जिसका फुल फॉर्म है security and growth for all in the region. इसमें क्या है कि श्रीलंका का जो रेस्क्यू एंड जो एरिया है एसआरआर, जिसकी फुल फॉर्म यहाँ पर हमने देखी थी रेस्क्यू रीजन, श्रीलंका का सिक्योरिटी एंड रेस्क्यू रीजन है, वो लगभग सत्रह लाख अठहत्तर हज़ार बासठ स्क्वायर किलोमीटर एरिया का है, ठीक है। सत्रह लाख अठहत्तर हज़ार लगभग हो गया, पौने अट्ठारह लाख स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है जो कि इंडियन इंडियन ओशन में लोकेटेड है। आप इसमें देखो कि लगभग आ, हर दिन 200 के लगभग जहाज़ निकलते हैं, 200 के लगभग शिप्स निकलते हैं। तो उन शिप्स को कहीं पे कोई प्रॉब्लम आए तो इसमें ये हेल्प करेगा एमआरसीसी, जो कि यूनाइटेड नेशन के अंडर में, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के अंडर में जो नेटवर्क काम करता है, उस नेटवर्क के पार्ट के तौर पे ये काम करेगा। क्लियर। इसके साथ में सागर प्रोग्राम है, ये देखो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इनिशिएटिव लिया गया था, जिसमें ये है कि इंडियन ओशियन में मैरीटाइम सिक्योरिटी भी इंश्योर और साथ में यहाँ पर जो दूसरे कंट्रीज़ हैं वो भी ग्रोथ रजिस्टर कर सकें। इसके अलावा एक कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव 2011 में साइन हुआ था, ठीक है ना, कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव। इसमें तीन कंट्रीज़ मेंबर हैं, एक तो इंडिया, एक श्रीलंका, एक मालदीव्स, और अब है इसमें मॉरिशस भी ऐड हो जाएगा। तो ऐसे करके इंडियन ओशियन में इंडिया की एंगेजमेंट आप देख सकते हो अलग अलग सेगमेंट्स में। तो अभी जो C S C that means Colombo security conclave की नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की मीटिंग हुई, तब उसमें ये क्लियर हुआ नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन कौन से कंट्रीज़ के हो गए, इंडिया, श्रीलंका, मालदीव्स, तीनों की तरफ से, ठीक है। और अभी इसमें इंक्लूड हो गया है मॉरिशस भी। तो इन्होंने पांच पिलर की बात की ज़्यादा, क्या कि हमें मैरीटाइम सेफ्टी और सिक्योरिटी का ध्यान रखना है, टेररिस्ट या फिर कोई भी रेडिकल एक्टिविटी हो रही है तो उनको हमें कंट्रोल करना है, ट्रैफिकिंग, कहीं पर भी इलीगल कोई मार्केट हो रहा है या फिर कुछ भी गलत तरीके का स्मगलिंग का काम हो रहा है उसको रोकना है, ठीक है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग भी हो सकती है या कुछ और भी मटेरियल में हो सकता है, या फिर कोई ट्रांसनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की क्राइम की प्लानिंग तो कहीं और कर दी, एग्जीक्यूशन कहीं और कर दिया, तो इस चीज़ को रोकना है। साइबर सिक्योरिटी और जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, जैसे अभी हमने एमआरसीसी की बात की, तो इसके जो भी डिटेक्टर हैं करने के या फिर जो भी पोर्ट्स हैं, ठीक है, या फिर जो भी हार्बर्स तैयार किए जा रहे हैं उन सबको प्रोटेक्ट करने की भी जिम्मेदारी, और ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस भी देना अगर कोई डिजास्टर आ जाती है, जैसे कि 2004 में सुनामी आई, उस तरीके की अगर प्रॉब्लम आए तो ये सभी कंट्रीज़ मिलके काम करेंगे। श्रीलंका ने क्लैरिफाई किया कि भाई इंडिया को इस तरीके से आप यहाँ पर डिप्लॉय कर रहे हो, इंडियन जो कोस्टल गार्ड है वो अगर यहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे तो क्या श्रीलंकन सिक्योरिटी को इससे थ्रेट नहीं है? तो श्रीलंका के द्वारा ये अनाउंस कर दिया गया कोई थ्रेट नहीं है, क्योंकि जो कुछ भी एग्रीमेंट हो रहे हैं वो बोले बिल्कुल ओपन है, कहीं पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा रहा है, ठीक है। और ये आपको पता ही है कि हमारी तरफ से तो इंडियन सिक्योरिटी गार्ड जाएगा, श्रीलंका की तरफ से श्रीलंकन नेवी आएगी, जो कि श्रीलंका के मैरीटाइम सर्च एंड रेस्क्यू वाले रीजन में ऑपरेट करेगी, ठीक है, या फिर जिसको हमने बोला था सिक्योरिटी रेस्क्यू रीजन एसआरआर में ऑपरेट करेंगे, ठीक है। तो ये एक मैरीटाइम सेगमेंट में इंगेजमेंट है। अब देखा जाए तो इतना बड़ा डिस्कशन था, पर समझना ज़रूरी था, पर इसमें पॉइंट्स जो थे काम काम के वो आप लिखना चाहो तो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच लाइन में आप पूरा कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। आगे चलते हैं, इसके आगे नज़र डालें तो न्यूज़ कुछ इतनी डिटेल वाली है नहीं, बस एक तो यहाँ पर नज़र डाल लो कि जी चाइना अगर अब एग्रेशन दिखाता है इंडिया की तरफ एलएसी में, तो एलएसी के अक्रॉस, तो बोला रशिया अब इंडिया के सपोर्ट के लिए नहीं आएगा। कारण कि अभी चाइना ने जिस तरीके से रशिया को सपोर्ट दिया है उसके चलते उसके चलते रशिया चाइना का छोटा भाई साबित हो गया है और छोटा भाई जो है वो बड़े भाई को छोड़ के नहीं जाएगा। ये कंसर्न्स या अपनी तरफ से ये अलर्ट जारी किया है यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ से जो डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं जिनका नाम है दिलीप सिंह, ठीक है, उन्होंने ये बात बोली है। और ये दिलीप सिंह है, यही मेन आर्किटेक्ट है अभी रशिया पे जो भी सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं यूएसए के द्वारा, उनको प्लान करने वाले। आगे चलते हैं। नेक्स्ट इकोनॉमी पेज पे न्यूज़ है कि भाई अभी ई स्कूटर्स में कैसे आग लगी है, इसके पीछे कारण क्या है। तो देखो अभी तक इन्वेस्टिगेशन तो प्रॉपर हुई नहीं है, बाकी जिन कंपनीज़ के स्कूटर थे उनके नाम यहाँ पर है प्योर ईवी, ओला, ओकिनावा। तो ऐसे आग लगने के पीछे वजह तो अभी इन्वेस्टिगेशन के बाद पता पड़ेगा। बाकी इन कंपनीज़ के द्वारा ये कहा जा रहा है कि चार्जिंग में कुछ गड़बड़ियाँ की गई है जिसकी वजह से ये आग लगी है। बाकी टाइम बताएगा क्या है। बेसिकली क्या है कि ये जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं इनमें लिथियम आयन बैटरीज यूज़ होती है, जो कि हमारे स्मार्टफोन्स में, लैपटॉप्स में, इनमें भी यूज़ होती है। ठीक है, आज के टाइम पे सबसे ज़्यादा जो बैटरी यूज़ होती है वो यही है। और लिथियम आयन बैटरी में अगर अंदर खोल के देखें तो क्या-क्या मिलेगा हमें, एनोड मिलेगी, कैथोड मिलेगा, इसके अलावा सेपरेटर मिलेगा, इलेक्ट्रोलाइट मिलेगा और दो करंट कलेक्टर मिलेंगे। ये मेन इसके आप कह सकते हो कंपोनेंट्स हैं। अब एनोड और कैथोड है, वहाँ पर तो क्या होता है लिथियम आयन को स्टोर किया जाता है, एनोड एंड कैथोड पे लिथियम आयन को स्टोर किया जाता है। और जो इलेक्ट्रोलाइट जो कि एक तरीके का लिक्विड होता है, कैसा, सेमी लिक्विड फॉर्म में ऐसा कुछ मटेरियल, तो उसका काम क्या है कि पॉजिटिव चार्ज जो लिथियम आयन होता है, एल आई प्लस आयन, उसको एनोड से कैथोड की तरफ मूव कराने का काम करता है। जबकि सेपरेटर का काम क्या है कि कैथोड से एनोड की तरफ वो लिथियम आयन मूव करता है, ऐसे सर्कल बन जाता है। यहाँ पे एनोड है, यहाँ पे कैथोड है, तो एनोड से कैथोड की तरफ मूव करेगा ना आयन, लिथियम पॉजिटिव आयन, तो वो तो जाएगा किसके थ्रू, इलेक्ट्रोलाइटर के थ्रू। और कैथोड से फिर से एनोड की तरफ जाएगा तो उसमें एक ही साइकिल बन गया पूरा, वो जाएगा सेपरेटर के थ्रू। तो इस तरीके का मैकेनिज्म होता है। और ये जो पूरा मूवमेंट होता है ना लिथियम आयन का, इसी में फिर फ्री इलेक्ट्रॉन रिलीज होता है और फिर उस इलेक्ट्रॉन को करंट कलेक्टर कलेक्ट कर लेता है और इसके रिजल्ट के तौर पे जो करंट है वो प्रोड्यूस होता है। ठीक है, तो बोले इन ये बैटरीज बड़ी रिलायबल है क्योंकि एक तो हल्का वजन होता है इनका, एक एनर्जी डेंसिटी मतलब छोटी सी साइज़ में बहुत सारी एनर्जी आप स्टोर कर सकते हो। ठीक है, और एबिलिटी टू रिचार्ज कि रिचार्ज भी जल्दी से हो जाती है। तो ऐसे में लिथियम आयन बैटरीज इन्हीं के जस्ट अगर कॉम्पिटिटर्स में देखें तो लेड, लेड बैटरीज जो आती है ना, उनके कंपैरिजन में लिथियम आयन बैटरीज ज़्यादा प्रॉमिसिंग है और उन्हीं को यूज़ अभी ज़्यादा किया जा रहा है। तो अभी ये जो आग लगी है वो ये बैटरीज़ की वजह से लगी है। अभी बैटरीज़ में कहाँ पर क्या फॉल्ट रहा और क्या चार्जिंग का इशू है वो और क्लियर हो जाएगा तो समझ में आएगा। कारण क्या है कि अभी ये security point, safety point of view से ये अपने आप में और एक चीज़ ऐड हो गई है कि ईवी खरीदने चाहिए या नहीं। आगे चलते हैं।
फिर इसके आगे ये बताया जा रहा है कि इंडिया जो है वो क्रूड ऑयल इंपोर्ट कर रहा है रशिया से सस्ती दरों पे, तो ऐसे में सैंक्शंस लगे हुए हैं रशिया पे, तो रुपी और रूबल में अभी ट्रांजैक्शन चल रहे हैं। ठीक है, हम हमारी करेंसी में पेमेंट करते हैं और उसको कन्वर्ट फिर रूबल में करा करके उसको फिर पे कर देते हैं रशिया को। ऐसे हम हमारी डिमांड पूरी करते हैं। वैसे दोनों कंट्रीज़ की अगर बायलैटरल ट्रेड की बात करें ना तो इतना ज़्यादा नहीं है, बस इतना ही है कि शुरुआती 10 महीने फाइनेंशियल ईयर 2022 2021-22 में 10.75 बिलियन डॉलर का ही ट्रेड रहा है, जिसमें हमने एक्सपोर्ट तो किया है 2.8 बिलियन डॉलर और इंपोर्ट किया है 7.9 बिलियन डॉलर का, जिसमें जो गुड्स हैं उनमें आप देख सकते हो हम ज़्यादा इंपोर्ट क्या करते हैं रशिया से, आपको पता है डिफेंस इक्विपमेंट। अब क्रूड ऑयल भी जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है वो भी हम पूरी कर रहे हैं, तो इसमें हमें वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। कारण क्या है कि अभी यूरोपियन यूनियन के जो कंट्रीज़ है जो कि सैंक्शंस लगा के बैठे हैं, उन्होंने भी अपनी एनर्जी सिक्योरिटी के लिए रशिया पे डिपेंडेंस अभी कम नहीं की है। और ये रूबल और रुपी या फिर जो यूरो या फिर आप कह सकते हो डॉलर या युआन, इनका सारा मैकेनिज्म कल के हमने डिस्कशन में देख लिया था। Putin's gambit on Putin's rouble gambit something वो आर्टिकल था, उसमें हमने देख लिया था, तो आप देख लोगे और समझ में आ जाएगा। कल का ही वीडियो, कल का मतलब 31 मार्च का, ठीक है, उसमें देख लोगे समझ में आ जाएगा बस। और बाकी इधर इमरान खान के अगेंस्ट में नो कॉन्फिडेंस मोशन चल ही रहा है, इसी की बात हो रही है। इधर शी जिनपिंग ने ये कहा है कि भाई अफ़गानिस्तान को एक रीजनल जो भी इश्यूज आ रहे हैं उनमें एक की स्टेक होल्डर के तौर पे लेजिटिमेसी मिलनी चाहिए, ये बात बोली है, क्योंकि तालिबान का रूल चल रहा है वहाँ पे। और यूएसए जो कि इररिस्पॉन्सिबली अफ़गानिस्तान के लोगों को छोड़ करके चला गया, तो अब यूएसए की जिम्मेदारी ये बनती है कि जो भी फंड्स हैं, अकाउंट्स हैं अफ़गानिस्तान के, उनको सीज़ ना करे, रिलीज़ करे, इस तरीके की डिमांड की जा रही है। बस इस डिस्कशन में जो भी चीज़ें थी वो हमारी यहीं ख़त्म होती है। अच्छा, एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट रह गई, ये देखो यहाँ पे देखो, पैसिफिक ओशन में एक छोटा आइलैंड कंट्री है जिसका नाम है सोलोमन। उसने चाइना के साथ में एक सिक्योरिटी पैक्ट है वो साइन किया है। वैसे तो ड्राफ्ट फॉर्म में यह फाइनल नहीं है, पर एक बार फाइनल कर दिया है। इसका मतलब क्या हो गया कि अब सोलोमन आइलैंड में चाइना की पुलिस और दूसरी जो फोर्सेज हैं वो अपनी ड्यूटी ड्यूटी देंगी और वहाँ की सिक्योरिटी इंश्योर करेगी। तो ये अपने आप में आप वो कि पैसिफिक रीजन में, सदर्न पैसिफिक रीजन में ये सिक्योरिटी का इशू है किसके लिए, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और यूएस के लिए। अब देखने वाली बात है, इसीलिए तो ऑस्ट्रेलिया जो है वो लगातार आपने आपको पता है ए यू के यू एस करके जो एग्रीमेंट हुआ है वो इसी वजह से हुआ है क्योंकि चाइना उधर भी अपनी एग्रेशन लगातार बढ़ाता चला जा रहा है। और इसीलिए आज आप देख सकते हो क्वाड में इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में कितनी ज़्यादा इंगेजमेंट्स अभी मिल रही है और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी साइन होने वाला है। ठीक है, तो ये कुछ बातें थी हमें देखनी थी। डिस्कशन में हो गया काम अपना पूरा यहीं पे कंप्लीट। और जो मैप्स हैं, एक तो श्रीलंका का मैप आसपास का वो देख लेना, मैपिंग पॉइंट ऑफ व्यू से एक सोलोमन आइलैंड का है, ये आप एक बार मैपिंग को अच्छे से देख लेना। और ऑक्सफोर्ड स्टूडेंट्स स्टूडेंट जो डिक्शन एटलस आती है वो परचेज़ कर लेना, वो ज़रूरी है। ठीक है, तो डिस्कशन में जो भी था यहीं पे ख़त्म। Thank you.